प्रदानमंत्री नरेंड मोदी और अमेरिकी राश्वती डॉनल्ड ट्रॉम्प की है मुलाकात हुई है तो खास बात भी हुई है कई खास डील भी हुई है और आगे भविशे में और कई डील सील होनी है लेकिन मिलेनिया ट्रॉम्प पहली बार जब हिंदुस्तान पहुची तो मिलेनिया ट्रॉम्प के स्टाइल को देखकर उनके फैशन को देखकर उनके फैंस का जो उनके फैंस उनकी फॉलोर्स की संख्या अचानक से बढ़ने लगी है गूगल पर बहुत जारा सर्च की जा रहे हैं मिलेनिया ट्राम्प उनके स्टाइल की बारे में लोग जानना चाहते हैं उनके फैशन की बारे में जानना चाहते हैं कुछ खास बाते मिलेनिया ट्राम्प की आपको मैं भी बता दू मिलेनिया ट्रम्प जो कि 49 साल की है 24 साल छोटी है डॉनाल ट्रम्प से तीसरी पतनी है राश्रपती डॉनाल ट्रम्प की अपने स्टाइल को लेकर अपने फैशन को लेकर और अपनी डाइट को लेकर बहुत ज़्यादा अलग अब तक कही जाती है और कहा जाता है कि अब तक की सबसे ज़्यादा ग्लाम्रस अमेरिका की फर्स लेडी मिलेनिया ट्रम्प ही है अब जब भारत की यात्रा पर आई हैं तो अचानक से उन्हें सर्च करने का सिलसिला है जो उनके फैंस हैं वो ज्यादा बढ़ गए हैं गूगल पर सर्च किया जा रहा है मिलेनिया ट्रम्प की बारे में मिलेनिया राश्रबदी की पत्नी होने से पहले मौडलिंग मे थी अच्छी सूपर मौडल रही मौडलिंग में अपना करियर उन्होंने बनाया राशवदी डॉनल्ड ट्रॉम्प ने जब पहली बार उन्से उनका फोन नमबर मांगा था तो फोन नमबर देने से इंकार कर दिया था आरा कि धीरे धीरे जो दोस्ती थी वो आगे बढ़ी प्यार परवान चड़ा और फिर दोनोंने शादी कर ली बहुत खास उनका रूटीन होता है डाइट का बहुत खयाल रखती है नुटिशन नुटिशियस डाइट उनकी होती है पानी कम से कम धाई लीटर वो पूरा दिन में पीती है उनके हाथों में एक रिंग आपको नजर आएगी अब आप सोच रहे होंगे कि उस रिंग की कीमत क्या है क्योंकि अमेरिका की फर्स लेडी उनके दिंचरिया के बारे में लोग जानना चाहते हैं उनके स्टाइल स्टेट्मेंट के बारे में जानना चाहते हैं हवे पियरे उन्होंने मिलेनिया ट्रम्प के उस वाइट जंप सूट का जिक्र किया है इंस्टाग्राम पर फोटो जो स्केच तयार किया था वाइट कलर का जंप सूट ग्रीन कलर की बेल्ट वो इंस्ट्राग्राम के जरीए जानकारी दी है कि किस तरीके से ये ड्रस उनके जरीए तयार की गई डिजाइन की गई और फिर इसी ड्रस को पहन कर मिलेनिया ट्राम हिंदुस्तान की सर्जमी पर आई हला कि लोग ये भी जानना चाहते हैं कि दो दिन में तो ये दो ड्रस हैं लेकिन इससे पहले पहले किस तरह किस किस परिधान में कैसे खुबसूरत दिखी मिलेनिया ट्राम तो जब भारत की आत्रा पर निकलने वाले थे तब चेक्ड प्राउजर था ब्लाक टॉप था और एक ब्लाक कलर का ओवर कोट था हाला कि उस वक्त डॉनल्ड ट्राम रेड कलर की टाई में थे वो भी ब्लाक सूट में नजर आए लेकिन एफोस वन विमान के जरिये जिसके जिस विमान के जरिये डॉनल्ड ट्राम और मिलेनिया ट्राम भारत पहुँचे उसमें जाकर क्योंकि लंबा सफर रहा हजारों मील का सफर आप जब तै करते हैं, रेस्ट भी करते हैं, विश्राम करते हैं और भारतिया सरजमी पर उतरने से ठीक पहले कपड़े चेंज किये गए थे और तब ये वाइट कलर का जंप सूट और डॉनल ट्रम को आपने देखा येलो कलर की टाई में गहरे रंग का सूट उन्होंने पहना हुआ था जैसे मैंने आपको बताया भारत की आत्रा शुरू करने से पहले चेक्ड ट्राउजर, ब्लाक टॉप और ब्लाक ओवर कोर्ट में नज़र आई थी हाथ में गंगूठी आप देखेंगे, मिलेनिया ट्रम के करीब 10 करोड उसकी कीमत बताय जाती है अपनी डाईट को लेकर बहुत ज़्यादा चॉआस रहती है अपनी देंचरिया को लेकर बहुत ज़्यादा चॉश near रहती है इस अंदाज में इस तरीके से आपके दिन की शुरुवात हो लेकिन हाँ उनकी खुबसूरती के खुब चर्चे हैं जानकारों के मुताबिक अपने फैशन स्टेट्मेंट को लेकर जानी जाती हैं अपने ड्रसेस को लेकर चर्चा में रहती हैं और कहा ये जाता है कि एक दिन रिपीट नहीं करती हैं आप समझे कि कितने जादा अपने लोग पर ध्यान देंगी हाला कि अमेरिका की फॉर्स लेडी है तो अपने लोग पर ध्यान देना बनता भी है हाला कि इसके ठीक उलट इवांका डॉनल्ड प्रम की बेटी कुछ पुरानी ड्रस में नजर आई इस सोशल वर्क उनके जरीए काफी किया जाता है अपनी इसी तरह की सोशल वर्क को लेकर इवांकार चर्चा में रहती भी है हाला कि ये बात अलगे कि उन्होंने भी मॉडलिंग से अपना करियर शुरू किया था तो मिलेनिया ट्रम को लेकर ये खास जानकारी हमने आपके साथ साजा की ऐसी तमाम और जानकारियों के लिए आप बने रहें इन खबर के साथ